हेई दोस्तों, विलकम बैक तु दो चटपट टॉई टीवी, मेरा नाम है रायान, आज की वीडियो में मैं दो वीडियो गेम्स के बीच में कंपेर करने वाला हूँ, क्यूंकि आप मैंसे बहुत सारे लोगों ने मुझे नीचे कमेंट करके पूछा था कि गेमसर हैंड हेल्ड वीडियो गेम कंसोल खरीदना चाहिए, या फिर 64-bit गेमिंग कंसोल खरीदना चाहिए, दोनों ही वीडियो गेम्स जो है मैंने बैंगूट.in से खरीदी थी, दोनों ही वीडियो गेम्स का, फुल वीडियो भी मैंने बना दिया था, पर आप मैंसे बहुत सारे लोग confused थे कि ये वीडियो गेम खरीदें या फिर ये वीडियो गेम खरीदें इसलिए मैंने आज की वीडियो बनाई है आपको समझाने के लिए आपको कौन सा वीडियो गेम खरीदना चाहिए अभी बैंगूट पर आप दोनों का प्राइस चेक करोगे तो गैस इसका प आपस से जानवरी से डेलिवरी करना चालू कर देंगे दोनों का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है जबी भी अवेलेबल हो वहां से जाकर आप चाहे तो खरीद सकते हो तो सबसे पहले मैं इसको उपन करके बता देता हूँ तो इसको मैं यहां से ओप इस वीडियो गेम को भी अन्बोक्स कर लेते हैं यहां से मैं उपन कर देता हूँ यहां पर है इसकी यूजर गाइड यहां पर कुछ वार्निंग का नोट मिला है मैं और यह रहा अपना वीडियो गेम इसको उपन करके भी मैं दिखा देता हूँ यह एक फोल्डबल वीडि सबसे पहले आप इन दोनों का साइज और डायमेंशन देख सकते हो यह जो वीडियो गेम है इसके आदे बराबर है जैसे कि आप देख रहे हो अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो यह जो वीडियो गेम है बिल्कुल इसके साइज का बराबर हो जाता है यह जो वीडियो गे इसका मैं overview आपको दे देता हूँ, यह जो video के हैं, यहाँ पर हमें 2 joysticks देखनी को मिलती है, यह देखे हो पूरी तरीके से move होती है, इस तरह से यह joystick यहाँ पर इसका d-pad है, यहाँ पर action buttons है, यहाँ पर start है, यहाँ पर stop है, उपर की तरफ यहाँ से volume आप control कर सकते हूँ, यहा से headphone लगा सकते हूं, यहां से on off कर सकते हूं, यहां पर right trigger, यहां पर left trigger दिया हुआ है, पीछे की तरफ इस तरह का दिखाई देता है, यहां पर speaker दिया हुआ है, इसी के अंदर battery install हो क्या आती है, battery हम लोग निकाल नहीं सकते है, battery जो है 400 mAh की दी हुई है, और यह जो battery अगर आ यहां पर start के buttons दिये हुए, यहां पर दो speakers दिये हुए है, left side यहां पर volume up down करने का एक wheel देखने को मिलता है, right side में यहां से आप इसको on off कर सकते हूं, यहां पर 16 GB का memory card भी दिया हुआ, इसी के अंदर सारे games load वगेरा होके आते हैं, यहां पर R2, R1, L1, L2 trigger buttons देखने को मिलत पीछी की तरफ यहां पर इसका battery compartment, battery भी मैं आपको दिखा देता हूं, BL5C category की batteries के अंदर देखने को मिलती है, अगर आप इस वीडियो के हमको एक बार charge करती हो, तो तकरीबन 12 hours तक आप इसे continuous use कर सकते हो, तो चलो फटाफट से इसको यहां से हम लोग on कर लेते हैं, इसका इसके अधर दिखने को मिलता है, तो फटाफट से इसको भी आउन करके बताता हूं, उसके बाद जो है दोनों में ही मैं आपको एक दो वीडियो गेम भी खेल के बताने वाला हूं, तो इसके मेनू के अंदर बहुत सारी चीजे हमें करने को मिलते हैं, जैसे कि यहां पर गे गेम्स है, वीडियो वगेरा भी हम लोग प्ले कर सकते हैं, म्यूजिक प्ले कर सकते हैं, इबुक दी हुई है, बहुत सारी चीजे हैं, जैसे कि कालकुलेटर है, फोटो वगेरा देख सकते हैं, वोइस वगेरा भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, नीचे की तरफ यहां पर बहुत सारी games वगेरा दी हुई है इसके जो भी main main games है आपको starting के menu में ही देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर आप देख रहो है जैसे कि वापस से English में भी दिखा रहा है यहाँ पर कौनसी games है जहां तक बात करूँ मैं इसके display की display जो है उतना जादा crisp है नहीं क्योंकि यह TFT display दिया हुआ है पर इसके अंदर IPS LCD आपको देखने को मिलता है तो चलो फटाफट से मैं आपको कोई एक game खिल के बताता हूँ तो भी इसके अंदर Dragon Ball Z game मैं आपको खिल के बता देता हूँ वैसे इसके इंदर जितने भी games है इसकी जो quality है मेरे को बहुत जादा पसंद आई थी इतनी game जो start हो चुकी है ओके ओभाई गजब दोस्तों यहाँ पर यह जो बंदा fight कर रहा है इसका नाम अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बता देना ओ भाई क्या ही fight कर रहा है यार देखो सभी के सभी जो बटन से काफी गजब तरीके से काम कर रहे हैं यहाँ पर अरे भाई यह कहां से आ गया इसको कैसे मानना होगा मुझे यह उपर नहीं चड़ रहा है यार तो इसको उपर चड़ाता हूं मैं भी कौन सा बटन है यार इसको उपर चड़ाने के लिए ओके तो उपर चड़ चुका है यह लोग है मैंने माड़ दिया है इसकी बारी यह भी इसको भी खतम कर दिया मैंने तो यहां पर मैं आपको खिल के बताने वाला हूं स्ट्रीट फाइटर टू गेम बहुत ही जादा गजब की गेम होती है यह ओ भाई क्या ही फाइट कर रहा है यारे बंदा यह देखो गैस क्या ही मारा है मैंने इसको भी ओ भाई ओ भाई तो गैसे लोग इस वीडियो गेम के अंदर भी गेम खेल के देखते हैं फिलाल इसको मैं बंद कर देता हूं यहां से इसके इन्दर जो हापको जितने भी एमुलेटरस नजर आ रहे हैं वह बंद एक से बढ़ कर एक गेम इसके अंदर हमें देखने को मिलती है तो यहां पर मैपको कोई एक गेम खिल के बताने वाला हूँ तो भाई इस गेम का नम है Fatal Fury 2 तो Fatal Fury 3 भी मैपको खिल के बताने वाला हूँ यह देखो इस क्या ही ग्राफिक से भाई इसके अंदर वाँ बटन्स की क्वालिटी भी इसके अंदर बहुत अच्छी दी हुई है यह उठा उठा के फेक रहा है यह वंदा इसको देखो इसके अंदर जो है मैं Fatal Fury 3 नाम की एक गेम होती है वो खिल के बताने वाला हूँ ओ भई देखो गया इस क्या ही ग्राफिक से इसके अंदर बहुत मज़ा आता इस वीडियो गेम के अंदर गेम्स वखेरा खेलने में यार इसके अंदर जो है न मेरे को एक छोड़ी सी प्रॉब्लम लगी वो है इसका स्पीकर इसका स्पीकर जो है जादा साउंड है ने इसके अंदर बहुत ही कम वॉल्यूम दी गई है यहां पर देख रहो मैं इसकी फुल साउंड रखा हूँ फिर भी इसके अंदर से आवाज नहीं आ रहे यार एक प्रॉब्लम लगी इस वीडियो गेम के अंदर मेरे को तो अभी म 400-500 गेम आपको देखने को मिलती है मेरे हिसाब से दोस्तों आपको यह वाला वीडियो गेम खरीदना चाहिए क्यूंकि इसके अदर कोई भी लाइक वगेरा देखने को नहीं मिलता है सारी गेम काफी परफिक तरीके से चल जाती है वहीं पर इसकी बात मैं आपको बता दोस्तों आज मैं दूंगा 10 लोगों को शाट आउट तो यहाँ पर सबसे पहला नाम आ जाता है शांतनू, रिक, अरहाम, विरेन, अदवे, सनीधिया बाचवाई, निखिल, कैवल्य, जुनेद, मिलिन, सौलंकी, थैंक्यू दोस्तों इतने इच्छे कमेंट करने के लिए दोस्तों आपको भी चाहिए शाट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजये लाइक, नीचे कर दीजये, कमेंट, कमेंट करने के बाद आपका नाम भी जरूले है थैपकर निक्स्ट वाली वीडियो में भी मैं Duncaugón का नाम से रणेट करूँगा जो भी आप इच्छ ஐ से कमेंट करेंगे और इस वीडियो पर लाइक करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो ही पूतिया अन्ड मीलता हुआ अपसे मैं निक्स्ट वाली वीडियो में और इसी तरह कुई धुमागेदार वीडियो गेम्स के साथ तब तक के लिए बाई दोस्तो